Hello everyone, Chataka Rasoi में आज हम बनाएंगे बचे हुए चावलों से बहुत ही टेस्टी रेसिपी, जो कि बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही शानदार बनती है। और इसे सर्व करने का आज मैं आपको एक बहुत ही अलग सा तरीका भी बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा वॉच करिएगा। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए, मेरे पास कुछ बचे हुए चावल हैं, उबले हुए चावल लिए हैं मैंने, और ये मैंने लिया है आलू। दो नॉर्मल साइज़ के आलू हैं उबले हुए, इन्हें मैंने कद्दूकस कर लिया है। और अब हम इसमें डालेंगे मुट्ठी भर धनिया, हरी मिर्ची, और आपको तीखा पसंद हो तो आप हरी मिर्ची थोड़ी ज़्यादा डाल सकते हैं। यहाँ दो से तीन आप ब्रेड ले सकते हैं, क्योंकि आपके पास जितना आप बनाना चाहते हैं, ये जितने आपके राइस हैं उसके हिसाब से आप बाइंड करने के लिए ब्रेड यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ तीन ब्रेड ली हैं और उसमें अब डाल रही हूँ मैं नमक, लाल मिर्ची पाउडर, मसाले थोड़े अच्छे से डालिएगा आप, धनिया पाउडर, अमचूर पाउडर, हल्दी पाउडर, और ये है मैगी मसाला। मैगी मसाला से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो मसाले थोड़े आप ज़्यादा डालिएगा क्योंकि चटपटे बनते हैं ये, तो बहुत ही टेस्टी लगते हैं। और इसमें थोड़ा सा हमने डाला चिली फ्लेक्स और लगभग दो चम्मच मैंने इसमें डाला है अरारोट। आपके पास कॉर्नफ्लावर हो तो आप वो डाल दीजिए, ना हो तो अरारोट तो बहुत ही आसानी से किसी भी ग्रोसरी शॉप पर मिल जाता है। तो अब हम ये सारी चीज़ों को डालने के बाद बहुत अच्छी तरह से पहले हम हाथ से इसे मिक्स करेंगे, जिससे कि ये जो हमारे ब्रेड हैं ये भी बिल्कुल अच्छी तरह से बाइंड हो जाएं इसके साथ और बिल्कुल ये डो की फॉर्म में आ जाए। हमारा जो ये सारा मिक्सचर है एकदम डो की फॉर्म में आ जाए। ये देखिए, हथेली से आपको इसे अच्छे से रब करते हुए बिल्कुल टाइट एकदम आपको इसे तैयार करना है। और जब ये बनता है ना फ्रेंड्स, तो ये चावलों का होने की वजह से और अरारोट डलने की वजह से इतने ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं कि आपने अगर एक बार ये रेसिपी ट्राई की ना, तो आप हर बार घर में चावल एक्स्ट्रा बनाएंगे इसे बनाने के लिए। तो ज़रूर आप इस रेसिपी को ट्राई करिएगा फ्रेंड्स। ये देखिए, जब ये हमारा ये डो की फॉर्म में आ गया सारा मिक्सचर, तब हम इसके ऐसे हाथ पर थोड़ा सा ऑयल लगाकर राउंड शेप में कटलेट बना लेंगे। तो आप अगर राउंड शेप में चाहें तो राउंड शेप में बना लीजिए, और अगर आप कोई और शेप देना चाहते हैं तो आप किसी और शेप में भी इन्हें बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैं यहाँ पहले सबसे पहले सारे कटलेट बनाकर हम तैयार कर लेंगे। तब तक के लिए हमने ऑयल हीट होने के लिए रख दिया है। तो हमारा टाइम वेस्ट नहीं होगा। ये देखिए हमारे कटलेट बनकर तैयार हैं, बहुत ही बढ़िया बनते हैं ये। और ये देखिए ऑयल हीट हो चुका है और अब हम इसमें ये जो हमारे cutlets हैं इन्हें फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, एक बात मैं आपको बताना चाहूँगी, जब भी आप कटलेट बनाते हैं तो आप जब स्टार्टिंग में उन्हें पैन में डालते हैं ऑयल में, तो आप तेज़ रखिए गैस का फ्लेम। ऐसा करने से क्या होता है, जो कटलेट होते हैं वो फटते नहीं हैं। अगर आप धीमी आंच पर उन्हें स्टार्टिंग में डालेंगे तो वो फट सकते हैं। तो तेज़ आंच पर आप उन्हें पहले हल्का सा सेक लीजिए, फिर आप गैस को हल्का सा आ, कम कर दीजिए। तो ऐसा करने से आपके जो cutlets हैं वो हमेशा क्रिस्पी बनेंगे और कभी भी फटेंगे भी नहीं। ये देखिए थोड़ी देर में अलट पलट कर हमने इन्हें सेक लिया और बहुत ही बढ़िया हमारे एकदम क्रिस्पी और एकदम टेस्टी कटलेट बनकर तैयार हैं। तो कटलेट तो बन चुके हैं, अब बारी है इन्हें सर्व करने की। तो आज मैं आपको बताती हूँ कि हमारे यहाँ कटलेट हम कैसे खाते हैं। ये देखिए अब हम मैंने यहाँ ये लिए हैं ब्रेड और ब्रेड को मैंने कटोरी से राउंड शेप में कट कर लिया है। आपके पास कोई कटर हो तो आप उससे कर लीजिए। और उस पर सबसे पहले लगाया है केचप, फिर उसके बाद लगा दिया मैंने मेयोनीज़। और मेयोनीज़ ना हो तो आप मलाई भी लगा लीजिए, मलाई से भी बहुत टेस्टी लगता है ये। बीच में प्लेस किया कटलेट, उसके ऊपर डाला पनीर। पनीर हो तो डाल दीजिए, ना हो तो आप स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए खूब सारा पनीर इस पर डाल दीजिए। और चाहे तो थोड़ी सी केचप या हरी चटनी हो तो आप हरी चटनी भी इस पर डाल सकते हैं। और ये देखिए एकदम बढ़िया हमारे कटलेट से बना बर्गर भी बोल सकते हैं आप इसको। अपने बच्चों को ज़रूर बना के खिलाइएगा फ्रेंड्स। बिल्कुल तैयार है हमारी बढ़िया सी रेसिपी। फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कर दीजिए, मुझे कमेंट करना मत भूलिएगा और मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये देखिए अभी मैं आपको दिखाती हूँ बर्गर भी हमारा कितना सॉफ्ट है और कितना बढ़िया बना है। ये देखिए आप इजीली इसे घर पर बना सकते हैं।